हेलो एवरीवन, आज हम एनसीईआरटी की किताब rimjhim bhag 2 का पंद्रहवा चैप्टर एक्की दोक्की पढ़ेंगे। यह हमारा आखिरी चैप्टर है इस बुक का और इसके बाद हमारी ये वाली बुक ख़त्म हो जाएगी। तो पहले पढ़ना शुरू करते हैं हम लोग। और ये दो बहनों की कहानी है जिनके बारे में बताया है कि कैसे एक बहन कितनी हेल्पफुल थी और दूसरी नहीं, और उसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान थे। आप लोग इस कहानी को एंजॉय करेंगे, मुझे पता है। और उसके बाद हम इस कहानी के प्रश्न उत्तर करेंगे। आ, इस कहानी से आप लोगों ने क्या सीखा वो आप मुझे लिखकर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं पढ़ना पहली, पहली कहानी को। दो बहनें थीं, एक का नाम था एक केस वाली, दूसरी का नाम था दो केस, केस वाली, दोन केस वाली। दोनों बहनें अपने अम्मा और बाबा के साथ रहती थी। जैसे आप लोग अपने मम्मा पापा के साथ रहते हैं, वैसे वो अपने मम-, अम्मा और बाबा के साथ रहती थी। उनका एक छोटा सा घर था, एक छोटे से घर में वो लोग रहती थी। एक केस वाली का एक ही बाल था। केश बाल को कहते हैं हिंदी में, लेकिन यहाँ पर केस लिखा है तो उसका नाम एक केस वाली था, इसलिए सब उसे एक ही बुलाते थे। दोन केस वाली बड़ी घमंडी थी और उसके दो बाल थे, इसलिए सब उसे दोक्की बुलाते थे। घमंडी मीन्स प्राउडी थी बहुत, वो किसी को कुछ समझती नहीं थी। क्या ऐसा करना चाहिए? नहीं ना, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अम्मा सोचती थी कि दोक्की जैसी सुंदर लड़की तो दुनिया में है ही नहीं, और बाबा उनको तो सोचने की फुर्सत ही नहीं, कहाँ काम में जो उलझे रहते थे। दोक्की हमेशा अपनी बहन पर रोब जमाती रहती। एक दिन एक्की घने जंगल में गई। चलते चलते वह घने जंगल के बीच में आ पहुंची। जंगल में चली गई है और उस जंगल के बीच में चली गई है, मतलब बहुत दूर चली गई है वो निकल निकल कर चलते चलते। चारों तरफ सन्नाटा था। सन्नाटा मीन्स खामोशी थी, किसी की कोई आवाज़ कहीं नहीं आ रही थी। जंगल के बीच में कहाँ से आवाज़ आएगी किसी की। अचानक उसे एक आवाज़ सुनी, पानी, मुझे प्यास लगी है, कोई पानी पिला दो। अचानक से उसको आवाज़ आई कहीं से। हमारे भी, हमें भी आवाज़ कोई दे, देता है तो हम लोग घूम के देखते हैं। वैसे ही एक्की रुकी और उसने चारों तरफ घूम कर देखा, वहाँ तो कोई नहीं था। फिर उसने देखा सूखी मुरझाई हुई मेहंदी की एक झाड़ी जिसके पत्ते सरसरा रहे थे। मेहंदी एक प्लांट होता है जिसकी पत्ते तोड़कर हम हाथों में कलर करने के लिए लगाते हैं। जब मेहंदी कोई फेस्टिवल होता है, आपने देखा होगा मम्मा लगाती हैं हाथों में मेहंदी, जिससे हमारे हाथ लाल हो जाते हैं। तो वैसी मेहंदी उसने मेहंदी की एक झाड़ी देखी कि उसमें मेहंदी की झाड़ी थी और वहाँ पे, अ, उससे आवाज़ आ रही थी।
पास में ही पानी की एक धारा बह रही थी। कोई रिवर होगी या पानी ऐसी नाली में बह बह रहा था वहाँ पे। एक्की ने चुल्लू में पानी भरकर एक बार, दो बार, कई बार झाड़ी के ऊपर डाला। चुल्लू ऐसे हाथों को ऐसे जोड़ के बनाते हैं और ऐसे उसने पानी भरा और डाल दिया। मेहंदी की झाड़ी बोली, धन्यवाद एक्की, मैं तुम्हारी ये मदद हमेशा याद रखूँगी। कि थैंक यू एक्की, और तुमने मेरी हेल्प की, मैं याद रखूँगी तुम्हारी ये हेल्प। एक्की आगे बढ़ गई। फिर अचानक सन्नाटे में उसे एक और आवाज़ सुनाई दी, मुझे भूख लगी है, कोई मुझे खाना खिला दो। एक्की ने देखा कि एक मरियल सी गाय पेड़ से बंधी हुई थी। मरियल सी मीन्स बहुत ही वीक सी, कमज़ोर सी काऊ थी जो पेड़ से बंधी हुई थी। एक्की ने घास फूस इकट्ठी की, जंगल में तो होगा घास और सूखी हुई घास और हरी घास उसने इकट्ठी की और गाय को खिला दी। उसके बाद उसने गाय के गले में बंधी रस्सी रस्सी को भी खोल दिया। गाय के गले में जो रस्सी बंधी थी उसको भी खोल दिया। धन्यवाद एक्की, मैं तुम्हारी ये मदद हमेशा याद रखूँगी, गाय ने कहा। गाय ने भी उसको थैंक यू बोला। एक्की अब चलते चलते थक गई थी, उसे गर्मी भी लग रही थी। अब उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब वह क्या करे, कहाँ जाए। बहुत दूर आ गई थी घर से, जंगल के बीच में उसे समझ ही नहीं आ रहा था वो कहाँ जाए कहाँ नहीं जाए। तभी उसे दूर एक झोपड़ी दिखाई दी, उसको एक हट दिखाई दी। झोपड़ी मीन्स हट। एक्की दौड़कर झोपड़ी तक गई और आवाज़ लगाई, कोई है? एक बूढ़ी अम्मा ने दरवाज़ा खोला। बूढ़ी अम्मा ने कहा, आहा, आ गई मेरी बच्ची, मैं तुम्हारी ही राह देख रही थी। राह देख रही थी मतलब मैं तुम्हारा वेट कर रही थी, आओ अंदर आ जाओ। एक्की हैरान हुई और चुपचाप झोपड़ी में आ गई। एक्की हैरान हो गई कि ये अम्मा को कैसे पता था कि मैं आ रही हूँ, लेकिन फिर भी वो आ गई झोपड़ी में। झोपड़ी में आकर उसे बहुत अच्छा लगा। बूढ़ी अम्मा ने कहा, आओ बेटी, तुम्हारे लिए नहाने का पानी तैयार है। पहले अच्छी तरह से तेल लगाओ, उसके बाद नहा लो, फिर हम खाना खाएंगे। एक्की ने शर्माते हुए कहा, नहीं नहीं। अम्मा ने पुचकार के कहा, अरे नहीं क्या, जैसा मैं कहती हूँ वैसा ही करो। पुचकार कर मतलब बहुत प्यार से कहा कि बेटा मैं जो कह रही हूँ वो तुम कर लो। एक्की ने बूढ़ी अम्मा की बात मान ली। फिर पता है क्या हुआ? एक्की ने जैसे ही सिर से तौलिया हटाया तो उसने पाया कि उसके सिर पर एक भी एक नहीं परंतु बहुत सारे बाल थे। एक्की ने जैसे ही नहाने के बाद अपने हेड से टॉवल हटाया, उसके सिर पे बहुत सारे बाल आ गए थे। एक्की खुश इतनी खुश हुई कि वह खाना खा ही नहीं सकी। बस बार बार वह बूढ़ी अम्मा को थैंक यू, धन्यवाद बोलती रही। वह बूढ़ी अम्मा को थैंक यू करती रही कि थैंक यू अम्मा, मेरे सिर पे बाल आ गए। बूढ़ी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, अब तुम घर जाओ बेटी और हमेशा खुश रहो। बूढ़ी अम्मा उससे हैप्पी हो गई और उसको घर भेज दिया।
एक्की के तो जैसे पंख ही निकल आए। वह सरपट घर की तरफ दौड़ पड़ी। पंख निकल आए मतलब बहुत खुश हो गई वो, जल्दी से अपने घर जाना चाहती थी, इसलिए दौड़ दौड़ के अपने घर चली गई। रास्ते में उसे गाय ने मीठा मीठा दूध दिया और झाड़ी ने हाथों पे रचाने के लिए मेहंदी दी। घर पहुंचकर एक्की ने सारी कहानी सुनाई। दोकी कहानी सुनते ही सीधे जंगल की तरफ भागी। दोकी को भी अपने सिर पे बाल चाहिए थे, इसलिए वो भी जल्दी से भागी। दोकी इतना तेज़ भाग रही थी कि ना उसने प्यासी झाड़ी और ना ही भूखी गाय की पुकार सुनी। उन लोगों ने उसे भी आवाज़ लगाई, लेकिन उसने उनकी आवाज़ नहीं सुनी और वो सीधे चलती चली गई दौड़ दौड़ कर। वह तो धड़धड़ाती हुई झोपड़ी में घुस गई और बूढ़ी अम्मा को हुक्म दिया, मेरे लिए नहाने का पानी लाओ। वो सीधे झोपड़ी के अंदर घुसी, हट के अंदर, और जाकर बूढ़ी जो अम्मा थी उनको, जो ओल्ड लेडी थी, उनको जाकर ऑर्डर दिया, मेरे लिए नहाने का पानी लाओ। हाँ आओ, मैं तुम्हारी ही राह देख रही थी, पानी तैयार है, नहा लो। बूढ़ी अम्मा ने कहा कि मैं तुम्हारा ही वेट कर रही थी, आ जाओ नहा लो। झटपट नहाने के बाद जैसे ही दोकी ने तौलिया सिर से हटाया, उसकी तो चीख ही निकल गई। दोकी के दो ही तो बाल थे, वो वे भी झड़ गए। रोते रोते दोकी घर की तरफ चलने लगी। रास्ते में गाय ने उसे सींग मारा, गाय के हॉर्न होते हैं, और उसको टक्कर मार दी। और मेहंदी की झाड़ी ने कांटे चुभा दिए, मेहंदी ने भी अपने कांटे उसको छुप चुभा दिए। मगर अब दोकी अपना सबक सीख चुकी थी। इसके बाद एक्की दोकी अपने अम्मा बाबा के साथ खुशी खुशी रहने लगी। दोकी को समझ आ गया था कि हमें दूसरों की हेल्प करनी चाहिए, जो हेल्प करते हैं फ़ायदा सिर्फ उन्हीं को मिलता है, सबको फ़ायदा नहीं होता है। तो आप लोग भी बच्चों एक बात ध्यान रखिए कि अगर किसी को आपकी हेल्प की ज़रूरत है, कोई आपको हेल्प के लिए बुला रहा है, तो आप उसकी हेल्प ज़रूर कीजिए। इस कहानी का यही मोरल है कि हमें दूसरों की मुश्किलों में, परेशानियों में उनकी हेल्प करनी चाहिए। जो दूसरों की हेल्प करते हैं उनको फ़ायदा मिलता है। अब करते हैं कहानी में पीछे दिए गए प्रश्न उत्तर। कहानी से, क्या बूढ़ी अम्मा पहले से जानती थी कि एक्की और दोकी उनके घर आने वाली हैं? तुम्हें कैसे पता चला? इसके लिए हम उत्तर लिखेंगे, हाँ, बूढ़ी अम्मा को पता था कि एक्की और दोकी उनके घर आने वाली हैं। यह इस बात से पता चलता है कि अम्मा ने दोनों को कहा कि वह उनकी राह देख रही थी। दूसरा प्रश्न है, दोकी का मेहंदी की झाड़ी और गाय पर ध्यान क्यों नहीं गया? दोकी को अम्मा की झोंपड़ी की तरफ जाने की जल्दी थी और वो तेज़ भाग रही थी, इसलिए उसका ध्यान मेहंदी की झाड़ी और गाय पर नहीं गया।
एक्की ने झाड़ी और गाय की मदद कैसे की? एक्की ने अपने चुल्लू में पानी भरकर कई बार झाड़ी पर डाला और उसकी प्यास बुझाई। फिर उसने घास फूस इकट्ठा किया और भूखी गाय को खिलाया। उसने गाय के गले में बंधी रस्सी को भी खोल दिया। मेहंदी। मेहंदी की झाड़ी ने एक्की को लगाने के लिए मेहंदी दी। मेहंदी की झाड़ी से लगाने के लिए मेहंदी कैसे तैयार की जाती है, पता करो और सही क्रम में लिखो। पहले मेहंदी की झाड़ी से उसके पत्ते तोड़े जाते हैं। पत्ते तोड़ने के बाद उन्हें अच्छी तरह से धो लेते हैं। फिर उन पत्तों को पीसकर उसका पेस्ट तैयार करते हैं। पेस्ट तैयार होने के बाद उसे अपने हाथों में अपने पसंद के डिज़ाइन के अनुसार लगा लेते हैं। आजकल तो बच्चों मार्केट में रेडीमेड पाउडर मिलता है, जो हम घर में लाके आराम से पेस्ट बनाते हैं और लगा सकते हैं। मेहंदी जब रचाई जाती है तब उसका रंग गाढ़ा होता है। गाढ़ा मीन्स गहरा, डार्क कलर होता है और धीरे धीरे फीका पड़ता जाता है। किन किन चीज़ों का रंग कुछ समय बाद फीका हो जाता है। जैसे मेहंदी और सूती कपड़े का होता है, वैसे ही दीवारों पे किए गए रंग रोगन का भी एक रंग फीका पड़ जाता है और रंगीन कागज़ भी रखे रखे फीके पड़ जाते हैं कुछ समय बाद।
नीचे दी गई जगह में अपनी हथेली को रखो। हथेली मीन्स अपनी पाम पाम को। अब इसके चारों ओर पेंसिल फिराओ। लो, बन गया तुम्हारा हाथ। मेहंदी से जो डिज़ाइन तुम अपनी हथेली पर बनाना चाहते हो, वह बनाओ। इसको बच्चों आप खुद कीजिए और डिज़ाइन बनाकर मुझे दिखाइए।
अपने मन से। कहानी में दोनों बहनों के नाम उनके बालों की संख्या पर पड़ा। संख्या मीन्स नंबर, उनके कितने बाल थे इस नंबर से उनका नाम पड़ गया था। सोचकर खाली जगह में नाम लिखो। बालों की संख्या एक थी तो एक केस वाली और छोटा नाम एक ही था। दो बाल थे तो दो केस वाली और दो की। अब सौ केस होंगे तो उसका नाम रखेंगे सौ केस सौ केस वाली या फिर सौ की। और शून्य केश होंगे तो शून्य यानी ज़ीरो, शून्य केस वाली या शून्य की, ऐसे नाम उनके रखे जाएँगे। हिंदी में ज़ीरो को शून्य कहते हैं। तुम्हारे वाक्य। नीचे कुछ वाक्य लिखे हैं। हर वाक्य में एक मोटा शब्द छपा है। उनकी मदद से तुम अपने मन से सोचकर वाक्य बनाओ और कक्षा में बताओ। जैसे पहला है, जंगल में चारों तरफ सन्नाटा था। अब आपको इस सन्नाटा वर्ड से एक अपना वाक्य बनाना है। चलिए लिखते हैं। सन्नाटे का अर्थ होता है साइलेंस। तो हमने लिख हम लिखेंगे, अध्यापिका जी के आने से कक्षा में सन्नाटा हो गया।
दूसरा था फुर्सत। फुर्सत मीन्स फ्री टाइम। परीक्षा के कारण राम को खेलने की फुर्सत नहीं मिली। बहुत बिज़ी था वो, खेल नहीं पा रहा था, टाइम ही नहीं था फ्री। तीसरा शब्द था सरपट। सरपट का मीनिंग होता है बहुत तेज़। उसके लिए लिखेंगे, घोड़ा सड़क पर सरपट भाग रहा था। अगला वाक्य शब्द था मुरझा। इसके लिए मैंने वाक्य बनाया है, पानी न डालने के कारण गुलाब का पौधा मुरझा गया। नाम, काम। एक्की ने देखा कि एक मरियल सी गाय पेड़ से बंधी हुई थी। एक्की, गाय और पेड़ नाम वाले शब्द हैं। देखा और बंधी काम वाले शब्द हैं। कहानी में से ऐसे पांच शब्द छांट और छांट कर लिखो। नाम वाले शब्द दोक्की, अम्मा, बाबा, गाय और मेहंदी। काम वाले शब्द बुलाते, सोचने, पहुँची, मुरझाई, घूमकर। हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो और ये कहानी? थी ना मज़ेदार? अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, bye bye.